नमस्कार दोस्तों, आप सब लोगों की डिमांड थी कि राज्यसभा चुनाव जो होने जा रहे हैं फरवरी के महीने में, उनके बारे में एक वीडियो बनाऊं। देखिए, वैसे तो देश के कई राज्यों में चुनाव ये होना जा रहा है और 50 से अधिक सीटों का फैसला होगा, लेकिन इसमें जो स्थिति होगी वो अलग राज्यवार हम बाद में विश्लेषण करेंगे, जैसे जैसे जानकारियां आएंगी, जैसे जैसे प्रत्याशियों का डिक्लेरेशन होता चला जाएगा। लेकिन जो पहला वीडियो है इसका, जिसे कहना चाहिए एक सिंबॉलिक जो वीडियो है, जिसमें प्राइमरी जानकारी मैं आपको आज देने की कोशिश करूंगा, वो तो बनता ही था। और इससे एक लार्जर पिक्चर भी आपके सामने आएगी कि आखिरकार लोकसभा चुनाव से पहले राज्यसभा के चुनाव की ये जंग कितनी इंटरेस्टिंग होने जा रही है। मैंने इस बारे में काफी जानकारियां निकाली हैं, लेकिन इसके बारे में जो महत्वपूर्ण जानकारी सबसे है खास खास, जरा गौर से आप सुनिएगा उनको, और अगर नोट करना चाहें तो आप नोट भी कर सकते हैं। देखिए, 15 राज्यों में 56 राज्यसभा की सीटें जो हैं, द्विवार्षिक चुनाव होता है राज्यसभा का, 56 राज्यसभा की सीटें जो हैं वो अप्रैल में खाली हो रही हैं और उन्हें भरने की जो प्रक्रिया है, उनका चुनाव जो है 27 फरवरी को तय किया गया है। अभी इसकी जो है चुनाव आयोग के द्वारा इसकी जो सूचना है वो इसकी जारी की गई है। इसका पूरा प्रोग्राम आ चुका है इलेक्शन कमीशन का, सोमवार को इसका कार्यक्रम आया है। और इसमें लिखा है कि जो जानकारी दी गई है, जो 50 सदस्य हैं वो तो 2 अप्रैल को रिटायर हो रहे हैं, इनमें से उनका कार्यकाल पूरा हो रहा है, और बाकी जो 6 सदस्य हैं वो उसके एक दिन बाद रिटायर हो रहे हैं। आपको मैं बता दूं कि इस समय जो सदन है, अपर हाउस है, उसकी जो कुल संख्या है वो 238 है और इसमें 109 जो हैं वो एनडीए के हैं और 89 जो हैं वो इंडिया अलायंस जो इस समय बना हुआ है, इंडिया अलायंस, उसके नेतृत्व वाले हैं। बाकी इसमें जो वाईएसआरसीपी हैं, बीजू जनता दल हैं, जो किधर भी नहीं है, या बीआरएस हैं, उन सब लोगों का भी इसमें शेयर है। कुछ खास लोग हैं जो इस दौर, इस, इस सूची में जिनका नाम है, जो रिटायर हो रहे हैं, खास खास प्रोमिनेंट नाम जो हैं उनके बारे में मैं आपको बताऊंगा। जैसे कि बीजेपी के अध्यक्ष हैं jpnadda, उनका कार्यकाल खत्म हो रहा है। पूर्व प्रधानमंत्री मनमोहन सिंह का कार्यकाल खत्म हो रहा है, उनका तो शायद दोबारा चुना जाना अब मुझे लगता नहीं उन्हें चुनवाएगी कांग्रेस, क्योंकि मनमोहन सिंह अब कांग्रेस के किसी यूज के रहे भी नहीं। इसके अलावा केंद्रीय मंत्री भूपेंद्र यादव का कार्यकाल खत्म होगा, अश्विनी वैष्णव, मनसुख मांडविया और वी मुरलीधरन और नारायण राणे, इनके भी कार्यकाल खत्म हो रहे हैं। और इसमें बीजेपी के जो मुख्य प्रवक्ता हैं अनिल बलूनी, उनका कार्यकाल होगा खत्म, और जया बच्चन जो समाजवादी पार्टी की सांसद हैं, उनका भी कार्यकाल खत्म हो रहा है। देखिए, जो छप्पन सदस्य अभी ये जो रिटायर होंगे, जो सीटें खाली हो रही हैं, इनमें से 28 बीजेपी के हैं और 10 कांग्रेस के हैं। माना जा रहा है कि देखिए, बीजेपी का जो समीकरण है वो सभी जगह सेट है। बीजेपी जो उनकी ये सीटें हैं वो सेम मेंटेन कर लेगी, लेकिन कांग्रेस 10 में से केवल 9 ही सदस्यों को अपने चुनवा पाएगी। एक नुकसान यहाँ पर कांग्रेस का होने जा रहा है। और अगर उन अगर वो एक सदस्य चुनवा सकते हैं तो उन्हें Bihar में अपने जो सहयोगी दल हैं, राजू राजा राजद वगैरह, उनकी सहायता लेनी होगी। और इन छप्पन सीटों में जो खाली हो रही है, सबसे ज्यादा नुकसान अगर किसी का हो रहा है तो वो होगा केसीआर की पार्टी बीआरएस का, जो सत्ता से अभी-अभी तेलंगाना से बाहर हुई है। उनके जो तीन सदस्य रिटायर हो रहे हैं वो तीनों के तीनों उनके जाएंगे, और जो कांग्रेस है वहां पर वो उस, उस चीज, सीटों को गेन करती हुई नजर आएगी। और सबसे ज्यादा अगर किसी राज्य से सीटें खाली हो रही हैं तो वो 10 सीटें खाली होंगी उत्तर प्रदेश से। उत्तर प्रदेश में आप जानते हैं कि बीजेपी को कोई दिक्कत आने वाली नहीं है। दूसरी ओर Maharashtra जो है उसमें भी काफी सीटें खाली हो रही हैं। Maharashtra और Bihar में छह-छह सीटें खाली हो रही हैं। मध्य प्रदेश और पश्चिम बंगाल में पांच-पांच सीटें खाली होंगी। कर्नाटक और गुजरात में चार-चार सीटें खाली हो रही हैं। उड़ीसा, तेलंगाना, आंध्र प्रदेश और राजस्थान में तीन-तीन सीटें खाली होंगी। उत्तराखंड, हिमाचल प्रदेश, हरियाणा और छत्तीसगढ़, इसमें एक-एक सीट खाली होगी। देखिए, जो उत्तर प्रदेश में 10 सीटें खाली हो रही हैं वो उनमें से 9 बीजेपी के पास हैं, और इनमें से बीजेपी की उम्मीद की जा रही है कि वो 7 सीटें तो वो आसानी से जीत लेंगी, क्योंकि समाजवादी पार्टी ने 2022 के जो विधानसभा चुनाव हुए उसमें 111 सीटें जीती थी। तो समाजवादी पार्टी का हिसाब किताब यहां पर बनता हुआ नजर आ रहा है। देखिए, समाजवादी पार्टी जो है वो बाकी 3 सीटें अपनी चुनवा सकती है। अब पता नहीं जया बच्चन को वो फिर से भेजेंगे या नहीं, ये एक बहुत बड़ा सवाल है आने वाले समय में। इस पर विस्तार से चर्चा करेंगे आने वाले समय में, क्योंकि अभी तो ये प्राइमरी वीडियो है। और बीजेपी को एक सीट का फायदा Bihar में होगा, और जो 6 रिटायर हो रहे हैं इन, इन सदस्य इस समय जिनकी बताया है, वो 2 जो हैं यहां पर Bihar के बारे में बताऊं, वो जो 2 हैं वो जेडीयू के हैं और 2 आरजेडी के हैं, और एक इसमें बीजेपी का और कांग्रेस का है। तो ये यहां का समीकरण है 6 सीटों का। और अगर जो प्रेजेंट स्ट्रेंथ बनी है, और आपको पता ही है कि Bihar में किस तरीके से सत्ता बदली है यहाँ पर, तो यहाँ पर बीजेपी और राष्ट्रीय जनता दल आसानी से दो-दो सीटें ले लेंगी, जेडीयू को एक सीट मिल जाएगी।
और आरजेडी का जो नेतृत्व वाला विरोधी खेमा है उसे छठी सीट के लिए यहाँ पर कोशिश करनी पड़ेगी और वो उसके लिए हो सकता है कि कांग्रेस अपना दावा रखे। और इसके अलावा Maharashtra में भी बड़ी इंटरेस्टिंग बैटल होने जा रही है। देखिए यहाँ पर जो महायुति बनी हुई है देवेंद्र फडणवीस, एकनाथ शिंदे और अजीत पवार की, वो वो इस समय जो है यहाँ पर छह सीटें जो खाली और उनमें से पांच जीतने की पूरी पूरी कोशिश करने जा रही है। और कांग्रेस जो है छठी सीट कांग्रेस को मुझे लगता है कि यहाँ पर मिली जाएगी। देखिए यहाँ पर देखिए मध्य प्रदेश, राजस्थान, छत्तीसगढ़ में लगभग पहले जैसा ही सीन रहने जा रहा है। और ये जो तीनों स्टेट है यहाँ पर आपको पता ही है कि अभी दिसंबर में बीजेपी ने कितनी शानदार सफलता हासिल की है, तो यहाँ पर बीजेपी को निश्चित रूप से बढ़त मिलेगी। और देखिए यहाँ पर कांग्रेस की भी स्थिति एक सीट की बनती हुई नजर आ रही है, कांग्रेस भी एक सीट यहाँ पर जीत सकती है। और राजस्थान में दो बीजेपी के सदस्य रिटायर हो रहे हैं और एक कांग्रेस के रिटायर हो रहे हैं। और मध्य प्रदेश में भी लगभग यही स्थिति है, दो और एक वाली। और छत्तीसगढ़ में एक बीजेपी का सदस्य रिटायर हो रहा है, तो बीजेपी उस एक सीट को आसानी से जीत लेगी। तो राज्यसभा का जो सीटों का ये जो सिलसिला, चुनाव का सिलसिला है वो शुरू हो चुका है। और इसमें क्योंकि आज हम पहला वीडियो बना रहे हैं तो मैं कोशिश करूंगा कि आने वाले समय पर सभी राज्यों के हिसाब से मैं बनाऊं। खासतौर से उत्तर प्रदेश के बारे में मैं बात करना चाहूंगा इस वीडियो में। उत्तर प्रदेश में विधानसभा के जो सदस्य हैं उनकी संख्या 403 है, लेकिन वर्तमान में सदन में 400 विधायक हैं। इनमें बीजेपी का जो गठबंधन है उसके 252 हैं। और लखनऊ पूर्व से भाजपा विधायक आशुतोष टंडन गोपाल और ददरौल से भाजपा के विधायक मानवेंद्र सिंह का निधन हो गया था, उनकी दो सीटें खाली हैं। भाजपा के एक सदस्य राम दुलारे गोंड को दुष्कर्म के आरोप में 25 साल की सजा हुई है, उनकी सदस्यता रद्द हो चुकी है, तो ये तीन सीटें खाली हैं। भाजपा के सहयोगी अपना दल एस के तेरह, निषाद पार्टी के छह और सुभाषपा जो राजभर की पार्टी है उसके छह सदस्य हैं। और इस तरह से भाजपा गठबंधन के पास कुल 277 विधायक हैं अगर राज्यसभा की बात करें। samajwadiparty के 108 हैं विधायक, आरएलडी जयंत चौधरी वाली पार्टी उनके 9 एमएलए हैं और इनके पास 117 विधायक हैं। सपा के एक विधायक इरफान सोलंकी जेल में बंद है, लंबे समय से आपको पता है। और जनसत्ता दल लोकतांत्रिक के दो, कांग्रेस के दो और बसपा का एक विधायक है। तो यहाँ पर जो है मुकाबला जानदार होने वाला है। एक सीट के लिए यहाँ पर 40 विधायकों का मत चाहिएगा। इसमें क्या होता है कि टोटल जो स्ट्रेंथ होती है उससे उन सीटों को डिवाइड कर देते हैं और उसमें प्लस वन कर दिया जाता है। तो इस तरीके से 40 विधायकों का मत चाहिए एक सीट जीतने के लिए। भाजपा के पास 277 वोट है तो उन्हें सात सीटें दस में से मिलनी तय है। सपा के पास 117 विधायक हैं, 117 की स्ट्रेंथ है उनके, आरएलडी को भी मिला दें तो उन्हें दो सीट मिलनी तय है। भाजपा आठवीं और सपा को तीसरी सीट के लिए संघर्ष करना पड़ेगा, यानी कि एक सीट के लिए यहाँ पर कश्मकश होगी। सात सीटें बीजेपी की तय हैं, दो इनकी सपा वालों की तय हैं, लेकिन जो आठवीं सीट बीजेपी जीतना चाहेगी या तीसरी सीट जो सपा जीतनी चाहेगी उसके लिए मुकाबला होगा। और जो जनसत्ता दल लोकतांत्रिक है उसके दोनों विधायकों का भाजपा को समर्थन मिल गया तो भाजपा के पास 279 विधायक हो जाएँगे। और लोकसभा चुनाव में कांग्रेस और सपा के संभावित गठबंधन के मद्देनजर राज्यसभा चुनाव में भी कांग्रेस का सपा को समर्थन मिल सकता है। ऐसे में सपा के पास 119 विधायक हो जाएँगे, एक कांग्रेस का भी बढ़ जाएगा, दो बढ़ जाएँगे कांग्रेस के। तो लिहाजा भाजपा को आठवीं सीट के लिए 40 और विधायकों के समर्थन की आवश्यकता होगी, जबकि सपा को तीसरी सीट के लिए मात्र एक विधायक के समर्थन की आवश्यकता होगी। यदि तीसरी सीट के लिए चुनाव हुआ तो सपा की स्थिति मजबूत रहेगी। हालाँकि ऐसे में यह संभव है कि भाजपा सात ही सीट पर अपना चुनाव निर्विरोध करा ले और आठवीं सीट के लिए कोशिश ना करे। जो इस समय देखिए यहाँ पर राज्यसभा के जो सांसद इस समय रिटायर हो रहे हैं, उनमें बीजेपी सुधांशु त्रिवेदी को और विजयपाल तोमर हैं जो मेरठ के, मेरठ से आते हैं, उनको दोबारा भेजा जाएगा ये माना जा रहा है। जो जीवीएल नरसिम्हा राव हैं, डॉक्टर अनिल अग्रवाल हैं, इनका टिकट कट सकता है। अशोक वाजपेयी, सकलदीप राजभर, डॉक्टर अनिल जैन, हरनाथ सिंह यादव, इनकी जगह भी नए चेहरे उतार सकती है पार्टी। और पार्टी ब्राह्मण, वैश्य, क्षत्रिय और उनके साथ पिछड़े हुए दलित वर्ग को भी इसमें प्रतिनिधित्व दे सकती है। लेकिन ये अभी जो चीजें मैं आपको बता रहा हूं दोस्तों, ये शुरुआती हैं। उत्तर प्रदेश की 10 सीटों के बारे में मैं अलग से एक वीडियो बनाऊंगा और उसमें विस्तार से बताऊंगा, लेकिन जब चुनाव की तारीख धीरे-धीरे नजदीक आएगी, अभी तो चुनाव 27 फरवरी को होना है, तो पूरे फरवरी में ये घटनाक्रम चलने वाला है और मैं इस पर लगातार वीडियो बनाने वाला हूं। आज पहला वीडियो बनाया है, ये वीडियो आपको कैसा लगा जरूर बचा-, बताइए। और किस राज्य की स्थिति के बारे में, किस राज्य की सीटों के बारे में, जो राज्यसभा के चुनाव है उनके बारे में आपकी दिलचस्पी है, वो भी मुझे कमेंट के माध्यम से बताइए। और मैं आपको बताऊं कि मैंने पहले भी जब चुनाव हुए हैं, 2020 में भी हुए, 2022 में भी हुए, हर दूसरे साल होते हैं जो चुनाव, इनकी मैंने लंबी चौड़ी प्लेलिस्ट बनाई हुई है राज्यसभा चुनाव की। पुरानी वीडियो भी आप मेरे देख सकते हैं, प्लेलिस्ट आपको मिल जाएगी। तो अगले वीडियो में राज्यसभा चुनाव की जो होगी उसमें आपको किसी राज्य के बारे में डिटेल से बताऊंगा और बताऊंगा कि कौन-कौन सदस्य जा रहे हैं, कौन-कौन चुने जा सकते हैं। तो उसमें जरूर मेरे साथ जुड़िएगा, आपसे मुलाकात होती रहेगी। अगले वीडियो में फिर आपसे मिलूंगा, तब तक के लिए नमस्कार।
अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आई तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और नोटिफिकेशंस के लिए Bell Icon को प्रेस करें।